नमस्कार, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ एंड मस्त होंगे। आज हम आपके लिए नर्सिंग एप्टीट्यूड की क्लास नंबर टू लेके आए। क्लास नंबर वन अभी तक आपने नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज की क्लास को शुरू किया जाए। आप सभी के लिए क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लास को पूरा जरूर देखिएगा। जितना ज़्यादा जरूरी आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ना है, उतना ही जरूरी आपको यूपी बीएससी नर्सिंग के लिए नर्सिंग एप्टीट्यूड पढ़ना जरूरी है, क्योंकि इससे भी चालीस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। तो ये सभी क्वेश्चन आप तभी सही कर पाएंगे जब आप लगातार नर्सिंग एप्टीट्यूड की क्लास अटेंड करेंगे, ठीक है। और यदि आपको दो हज़ार चौबीस में सिलेक्शन लेना है तो क्लास तो अटेंड करनी पड़ेगी। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर हमारा टेन से शुरू होगा। नाइन क्वेश्चन हम आपको पहली क्लास में करा चुकी हूँ। Vitamin B six is also known as, vitamin जो बी सिक्स है उसे किस नाम से जाना जाता है, उसका केमिकल नेम आपसे पूछा गया है। तो विटामिन बी सिक्स का जो केमिकल नेम है वो राइबोफ्लेविन नहीं है। राइबोफ्लेविन जो है वो विटामिन बी टू का होता है, थायमीन विटामिन बी वन का होता है, नियासिन जो आपका है वो विटामिन बी फाइव का थ्री का होता है, बी थ्री का। जबकि यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका वो पाई पायरिडॉक्सिन, ये विटामिन बी सिक्स का केमिकल नेम होता है। क्वेश्चन का जो आंसर है वो यहाँ पर हाईलाइट किया गया, पर आप ये ना सोचें कि हाईलाइट करके लाए, हाईलाइट नहीं करके आए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो आप पढ़ के जरूर जाइएगा। जब आप क्वेश्चन को देखेंगे तभी आप वहाँ पर सही कर पाएंगे। तो आप क्वेश्चन को लगातार मेरे साथ देखते रहें, सुनते रहें और चीज़ों को कॉपी पर नोट डाउन करते रहें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा है डिफिशियंसी ऑफ आयोडीन कॉज, यानी कि आयोडीन की कमी के कारण कौन सा रोग होता है। तो आयोडीन की कमी के कारण जो आपका रोग होता है वो आपका कौन सा है, ग्वाइटर। ग्वाइटर जिसे हम घेंगा रोग भी कहते हैं, जिसे घेंगा रोग के नाम से जाना जाता है, जो गले में होता है। कहाँ पर होता है, गले में। तो राइट आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा। बट यहाँ पर और भी ऑप्शन यहाँ दिए हुए, जैसे यहाँ दिया हाइपोथायरॉयडिज्म। हाइपोथायरॉयडिज्म ये थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से होता है। थायरोक्सिन हार्मोन जो आपका है उसकी कमी से, थायरोक्सिन हार्मोन की कमी से हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। जबकि हाइपरथायरॉयडिज्म किससे होता है, तो ये आपका थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता से होता है। थायरोक्सिन हार्मोन की अधिकता से ये आपका रोग होता है जिसे कहा जाता है हाइपरथायरॉयडिज्म। तो ये दोनों ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि हाइपोथायरॉयडिज्म क्या है और हाइपर क्या है। तो ये दोनों ही, हाइपो यदि शब्द लगा है कहीं पर तो वो कमी को प्रकट करता है वहां पर, और हाइपर शब्द लगा हुआ है तो वो आपका अधिकता को प्रकट करता है, ठीक है, अधिकता को प्रकट करता है, इंक्रीज, और ये डिक्रीज। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह आपका दिया हुआ है। क्वेश्चन बारह है कि Disease like rickets, scurvy and beriberi occurs due to the deficiency of. जो आपका रिकेटिस रोग है, स्कर्वी रोग है, बेरी बेरी रोग है, ये किसकी अधिकता यानी किसकी कमी के कारण होते हैं? तो ये आपके एमिनो एसिड नहीं, कार्बोहाइड्रेट भी नहीं है, लिपिड्स भी नहीं है। राइट आंसर आपका होगा विटामिन। विटामिन, ये विटामिन से होने वाले रोग हैं। ये जितने भी रोग यहाँ पर दिए हुए विटामिन की कमी से होने वाले रोग हैं। जैसे रिकेटिस तो विटामिन डी की कमी से होता है, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से, बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी से होता है। तो ये सभी रोग विटामिन की कमी से होने वाले रोग यानी विटामिन रोग हैं। तो राइट आंसर डी ऑप्शन आपका हो जाएगा। क्वेश्चन तेरह यहाँ पर दिया हुआ है, processed processed foods generally lack of, यानी कि जो प्रसंस्कृत जो खाद्य पदार्थ होते हैं जनरली सामान्यतः वह किसकी कमी से है? तो यहाँ पर जो जनरली आपके आमतौर पर देखा जाए जो प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों की कमी होती है उसमें वो आपकी विटामिन की कमी होती है, फाइबर की नहीं होती है, मिनरल्स भी नहीं, स्टार्च की कमी भी नहीं होती है। जो आमतौर पर जो प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थ होते हैं उनमें विटामिन्स की कमी पाई जाती है। तो राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टीन यहाँ पर दिया हुआ है कि which of the following is not a fat soluble vitamin, यानी कि इनमें से कौन सी वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है। क्वेश्चन आप बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा, जो नॉट वाले क्वेश्चन होते हैं वो सबसे ज़्यादा गलत होते हैं। क्वेश्चन को दो बार आप जरूर पढ़ें तो आपको आराम से क्वेश्चन समझ में आ जाएगा और अच्छे से बिल्कुल सही करके आप आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वसा में घुलनशील ऐसी विटामिन का नाम बताना होगा जो वसा में घुलनशील नहीं है। तो देखो विटामिन जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक आपकी वसा में घुलनशील नहीं फैट में, और एक आपकी जल में घुलनशील। जो वसा में होती है वो कौन कौन सी है और जल में कौन, तो जल में आपकी है बी कोमा सी यानी बी सी, बी और सी जो है वो जल में घुलनशील है, जबकि बची हुई चार आपकी ए कोमा डी और ई और के, ये चार विटामिन जो है वो आपकी किसमें घुलनशील है, वसा में घुलनशील होती है, यानी एडिक। एडिक से आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप दो याद कर सकते हो, बी और सी को याद कर लो, वसा में आपको अपने आप याद हो जाएंगी। तो बट वसा में घुलनशील जो विटामिन है वो बी कोमा सी होती है। तो यहाँ पर नॉट पूछा गया है तो आपका हो जाएगा यहाँ पर डी वसा में घुलनशील है, के वसा में, ए वसा में, बचा क्या option number C. Vitamin C जो है वो आपकी वसा में घुलनशील होती है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको नर्सिंग एप्टीट्यूड में ऐसा नहीं है कि नर्स के बारे में पूरी ही जानकारी होनी चाहिए, जनरली जानकारी आपको होनी चाहिए जो आपसे पूछी जाएगी एग्जाम में। तो ये चीज़ें ही आपके एग्जाम में पूछी जाती है। आप ये ना सोचें कि इतने सरल क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, हाँ ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं सामान्यतः, ठीक है। आपको बहुत ही गहराई से नहीं पढ़ना है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन फिफ्टीन की।
Vitamin which vitamin deficiency cause beri beri, यानी बेरी बेरी जो आपका रोग है वो किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो वो आपका विटामिन बी बारह नहीं, विटामिन बी बारह से आपका जो रोग होता है वो है एनीमिया। एनीमिया जिसे हम रक्त अल्पता भी कहते हैं, रक्त अल्पता के नाम से जिसे जाना जाता है, ये विटामिन बी बारह की कमी से होता है। विटामिन बी बारह का आपसे वैज्ञानिक नाम पूछा जाता है जिसका नाम है साइनोकोबालामिन। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि विटामिन बी बारह की कमी से रोग कौन सा होता है और विटामिन बी बारह का केमिकल नेम क्या है, तो साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन इसका वैज्ञानिक रासायनिक नाम है। विटामिन बी सिक्स नहीं है आपका, विटामिन बी टू नहीं है, vitamin B one, vitamin B one की कमी से आपका कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है। तो और विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम है वो थायमीन है। क्या है आपका? थायमीन। ठीक है, याद हो जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है sixteen, name the disease caused by the deficiency of niacin. Niacin जो आपका है उसकी कमी, यानी नियासिन का अर्थ पहले आपको पता होना चाहिए। तो नियासिन जो है वो विटामिन बी में, विटामिन बी थ्री की कमी से जो आपका रोग होता है उसका नाम है पेलेग्रा। विटामिन बी थ्री जो है वो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का भी काम करती है। ठीक है, तो राइट आंसर जो आपका हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए। रिकेटिस क्या है? तो ये विटामिन डी की कमी से होता है। स्कर्वी क्या है? तो विटामिन सी की कमी से होता है। एनीमिया आपको पता है ये एनीमिया के अंतर्गत आता है, परनीशियस एनीमिया जो विटामिन बी बारह की कमी से होता है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ आपका seventeen, which of the following is a component of coenzyme A. यहाँ जो आंसर दिया हुआ ये गलत आंसर, पहली बात जो आपका कोएंजाइम ए है उसका को जो कंपोनेंट है वो रेटिनॉल नहीं है, उसका जो कंपोनेंट है वो आपका पेंटाथेनिक, पेंटोथेनिक एसिड है। पेंटोथेनिक एसिड यानी कि vitamin B five, vitamin B five इसका कंपोनेंट है। ये गलत आंसर दिया, मैंने चेक किया था गूगल पर भी, तो वहां पर ये गलत आंसर बता रहे रेटिनॉल को। राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, penta, pantothenic acid. Pantothenic acid जो है वो कोएंजाइम ए का एक कंपोनेंट है। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है eighteen, megablast, megaloblastic, megaloblastic anaemia is caused due to deficiency of, यानी कि एनीमिया जो रोग है, एनीमिया के अंतर्गत एक आपका ये रोग आता है मेगालोब्लास्टिक। इसमें क्या होता है, इसमें लक्षण इसके क्या है, तो आपके जब ये रोग आपको होता है तो आपके, आपको चक्कर आने लगते हैं, सिर दर्द होता है, सांस लेने में तकलीफ होती है, आपकी त्वचा जो है, स्किन जो है वो पीली पड़ जाती है, यानी कि येलो हो जाती है। ये इसी के लक्षण है एनीमिया के, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया के लक्षण हैं आपके सिर में दर्द होना, सांस लेने में तकलीफ, त्वचा आपकी पीली पड़ जाना, हाथ पैर आपके ठंडे पड़ जाना। तो ये किसके, किसकी कमी से होता है, तो ये विटामिन बी बारह की कमी से होता है। विटामिन बी बारह का जो केमिकल नेम है वो आपका कोबालमिन है। क्या है? कोबालमिन। तो ये नाम आपको पता होना चाहिए, पूछा जाता है कि विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम क्या है? तो कोबालमिन, ठीक है। आगे क्वेश्चन दिया हुआ which of the following vitamin is also known as cobalamin. वही दिया हुआ है क्वेश्चन कि कोबालमिन जो है वो किसका नाम है विटामिन का? तो विटामिन बी बारह का केमिकल नेम है। विटामिन बी बारह को हम कोबालमिन के नाम से भी जानते हैं या कोबालमिन को हम विटामिन बी बारह के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ आपका twenty question, name of the vitamin which take part in blood clotting. Blood clotting में कौन सा भाग हिस्सा, कौन सी विटामिन काम करती है? तो ब्लड को क्लॉट करने में, स्कंदन करने में या थक्का जमाने में विटामिन के काम करती है। विटामिन के जो है वो थक्का बनाने का कार्य करती है। वहीं प्रोटीन की बात कर ली जाए तो प्रोटीन कौन कौन सी सहायक होती है? तो प्रोटीन आपकी है फाइब्रिनोजिन, फाइब्रिनोजिन आपकी है, प्रोथ्रोम्बिन है, प्रोथ्रोम्बिन ये ऐसी प्रोटीन है जो रक्त का थक्का बनाने में सहायक है, जो आपके प्लाज्मा में पाई जाती है। प्लाज्मा में पाई जाने वाली दो प्रोटीन है फाइब्रिनोजिन और प्रोथ्रोम्बिन। ये दोनों ही प्रोटीन रक्त का स्कंदन करने यानी ब्लड को क्लॉट करने में सहायक होती हैं। वही पूछी जाए एंटी क्लॉटिंग कौन सी है, ऐसी विटामिन, ऐसी प्रोटीन का नाम बताओ जो एंटी क्लॉटिंग करती है, यानी कि जो रक्त को जमने नहीं देती है, जो रक्त को जमने से रोकती है, एंटी क्लॉटिंग प्रोटीन, तो वो आपकी है हेपेरिन। हेपेरिन जो है वो रक्त को जमने से रोकती है, जो कहाँ पाई जाती है? ये भी प्लाज्मा में ही पाई जाती है। हेपेरिन नाम की जो प्रोटीन है ये रक्त को जमने से रोकती है, ब्लड को, ठीक है, इसलिए इसे एंटी क्लॉटिंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है vitamin C is present in. Vitamin C जो है वो किसमें प्रेजेंट है? तो पपाया में नहीं है, गुआवा में नहीं है, पर राइट आंसर जो आपका हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए टोमेटो, टमाटर में विटामिन सी जो है वो आपकी प्रेजेंट है। वैसे यहाँ पर अमरूद में भी होती है, ये यहाँ पर जैसे देखा जाए तो अमरूद में भी विटामिन सी पाई जाती है भाई। यहाँ जो आंसर दे रहे हैं वो टोमेटो ही दे रहे हैं, लेकिन यहाँ आपका अमरूद भी होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए पपाया में तो नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है enlargement of thyroid gland due to the deficiency of, यानी कि थायराइड ग्रंथि में जब उसका विस्तार हो जाए, इनलार्जमेंट हो जाए, उसकी वृद्धि हो जाए, थायराइड ग्रंथि जो आपके गले में पाई जाती है, जो एक प्रकार की अंतःस्रावी यानी एंडोक्राइन, एंडोक्राइन ग्लैंड है, जो सबसे बड़ी आपकी है, सबसे बड़ी यदि अंतःस्रावी ग्रंथि पूछी जाए, एंडोक्राइन ग्लैंड आपसे पूछी जाए तो वो आपकी थायराइड ग्रंथि है जो गले में पाई जाती है। यदि ये इसकी वृद्धि हो जाए, इनलार्जमेंट हो जाए, तो इससे कौन सा रोग आपको हो सकता है इसकी कमी से? तो वो आपका पोटेशियम से हो सकता है कि या आपका सोडियम से या आयोडीन से या कैल्शियम से। तो ये रोग जो आपका है जो थायराइड ग्रंथि का जो बढ़ना है वो किसकी कमी के कारण हो सकता है? तो वो आयोडीन की कमी के कारण। आयोडीन में आपके शरीर में कमी है तो आपको ये रोग, जो आपकी थायराइड ग्रंथि है उसका विस्तार हो जाएगा, वो आपकी वृद्धि कर जाएगी, ठीक है। और आयोडीन की कमी से आपको पता है कौन सा रोग होता है? तो घेंगा रोग आपका होता है। कौन सा रोग होता है? घेंगा, जिसे ग्वाइटर कहते हैं। ग्वाइटर रोग जो है वो आयोडीन की कमी से ही होता है, जो गले में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है यहाँ पर कि all are vitamin deficiency disease except, यानी कि किसके अलावा बाकी के जितने भी रोग यहाँ पर दिए हुए हैं वो सभी विटामिन की कमी से होते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका रिकेटिस, स्कर्वी और चाइलोसिस। चाइलोसिस क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो चाइलोसिस जो रोग आपका है ये विटामिन बी टू की कमी से होता है, जिसे हम चिलोसिस भी कह सकते हैं, ठीक है। चाइलोसिस का ये चाहे चिलोसिस का ये विटामिन बी टू की कमी से होता है, जिसका नाम है राइबोफ्लेविन। राइबोफ्लेविन इसका केमिकल नेम है, जिसकी कमी से ये रोग होता है। इसमें होता क्या है तो आपके जो ओंठ होते हैं उनमें दरारें पड़ जाती हैं, ओठों में दरारें पड़ जाती हैं, तब उस रोग को हम चिलोसिस कहते हैं। यहाँ पर स्कर्वी जो है वो विटामिन सी की कमी से होता है, जबकि रिकेटिस जो है वो विटामिन डी की कमी से होता है, जिसका केमिकल नाम है कैल्सीफेरॉल। इसका केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल। और जो आपका मैरास्मस रोग है, ये मरास्मस रोग जो होता है ये आपका प्रोटीन की कमी से होता है। अब आपको कमेंट करके बताना होगा कि ये कितने साल के बच्चों में होता है। ये मरास्मस जो रोग है वो कितने साल के बच्चों में होता है। और इसके अलावा प्रोटीन की कमी से होने वाला एक रोग आपको और बताना होगा। प्रोटीन की कमी से होने वाला एक रोग आपको और बताना होगा। मैं कई बार क्लासों में बता चुकी हूँ। यदि आप लाइव क्लास अटेंड करना चाहते हो तो डेली आप साढ़े चार बजे अटेंड कर सकते हो। वहाँ पर हम ह्यूमन फिजियोलॉजी चला रहे हैं। ह्यूमन फिजियोलॉजी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड में भी पूछे जाएंगे, तो उन क्लासों को आप जरूर अटेंड करिएगा लाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ दिया हुआ है calcium deposition in soft tissue is due to, यानी कि जो कोमल ऊतक होते हैं उनमें कैल्शियम का जमाव किसके कारण होता है, ड्यू टू पूछा गया है। तो डिफिशियंसी ऑफ विटामिन डी या एक्सेस ऑफ विटामिन डी या आपका डिफिशियंसी ऑफ विटामिन सी या एक्सेस ऑफ विटामिन सी। देखो विटामिन सी का कोई लेना देना नहीं है कैल्शियम से। विटामिन डी जो आपकी होती है वो हड्डियों को मजबूत करती है, और हड्डियों में क्या पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है। कैल्शियम की जब यानी कि विटामिन डी की जब अधिकता होती है तो हमारे जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं, जो कोमल ऊतक होते हैं, उनमें कैल्शियम का जमाव होने लगता है। विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत यदि आपसे पूछा जाए तो वो आपका सूर्य यानी सन, सूरज जो है, सूर्य जो है वो सबसे अच्छा विटामिन डी का स्रोत माना जाता है। तो यहाँ राइट आंसर जो आपका होगा वो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, एक्सेस ऑफ विटामिन डी। ठीक है, आगे क्वेश्चन दिया हुआ है पच्चीस हमारा, Deficiency of calcium may lead to a condition called, यानी कि यहाँ पूछा गया आपसे कि यदि कैल्शियम की कमी से, कैल्शियम की कमी से जो नामक स्थिति हो सकती है, कैल्शियम की कमी से जो आपकी स्थिति यहाँ बन सकती है वो कौन सी है? डिफिशियंसी ऑफ कैल्शियम, कैल्शियम की कमी से क्या हो सकता है? तो ग्वाइटर हो सकता है, नहीं, ये तो आपका आयोडीन की कमी से होता है। एनीमिया विटामिन बी बारह की कमी से होता है। साथ ही साथ आपका हीमोग्लोबिन भी यहाँ ऑप्शन में हो सकता है कभी कभार, यदि विटामिन बी बारह नहीं दिया हुआ ऑप्शन में तो हीमोग्लोबिन की कमी से भी आपका एनीमिया रोग हो जाता है, ठीक है। या उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ स्कर्वी, तो विटामिन सी हो जाएगा। यहाँ पर टिटेनी जो रोग है आपका, टिटेनी जो रोग होता है ये आपका कैल्शियम की कमी से होता है। किसकी कमी से? कैल्शियम की। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C. Next question हमारा दिया है ट्वेंटी सिक्स, ये कई बार हम आपको बता भी चुकी हूँ। Deficiency of vitamin A, vitamin A की कमी से कौन सा रोग होता है? किसके विटामिन ए की कमी के कारण कौन सा रोग आपका होता है? तो वो नाइट ब्लाइंडनेस, यानी कि ये जिसे हम रतौंधी भी कह सकते हैं, रतौंधी के नाम से जिसे जाना जाता है, ये आपका विटामिन ए की कमी से होता है, जिसका रासायनिक नाम है, केमिकल नेम है रेटिनॉल। रेटिनॉल जो है वो इसका केमिकल नेम है। एनीमिया आपको बता चुके, इसका भी बता चुके, रिकेटिस आपको बता चुकी हूँ मैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है कि marasmus and kwashiorkor are both disease occurring in in infants due to the deficiency of which nutrients. ये इन्फेंट्स का यहाँ अर्थ होता है आपका शिशुओं में, जो शिशु होते हैं उनमें आपको पता है कि दो रोग हो जाते हैं, जो आपका एक मरास्मस है और क्वाशियोरकर है। ये दोनों ही डिसीज हैं जो किसके कारण होते हैं, किसकी कमी के कारण बच्चों में हो जाते हैं। तो आप सभी को पता, अभी थोड़ी देर पहले हमने बात भी की थी, ये दोनों ही रोग आपके प्रोटीन की कमी से होते हैं। किसकी कमी से? प्रोटीन्स की कमी से होने वाले रोग हैं जो बच्चों में पाए जाते हैं, जो इन्फेंट्स में पाए जाते हैं, शिशुओं में पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपका vitamin A prophylaxis programme was launched in year. Vitamin A जो है आपका, उसका जो प्रोग्राम है प्रोफाइलेक्सिस, प्रोफाइलेक्सिस का अर्थ होता है एक स्वस्थ को सुरक्षित और बीमारियों को प्रसार को रोकने के लिए डिजाइन किए गए उपाय होते हैं, जो आपके स्वस्थ जो स्वस्थ व्यक्तियों को सुरक्षित रखना, स्वस्थ व्यक्तियों को सुरक्षित रखना और रोगों को रोकने के लिए, बीमारियों के प्रसार को रोकने के लिए जो प्रोग्राम तैयार किए जाते हैं उनको प्रोफाइलेक्सिस कहा जाता है। तो यहाँ पर एक प्रकार का कार्यक्रम है जो कब लॉन्च किया गया था विटामिन ए के संबंध में, तो ये सन 1970 में लॉन्च किया गया था। कब? 1970 ईस्वी में। आगे क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि administration, administration of first dose of vitamin A is given. जो विटामिन ए का जो फर्स्ट डोज है वो बच्चे को कब दिया जाता है? तो वो नाइन मंथ्स का जब हो जाता है, नौ महीने का जब बच्चा हो जाता है तब उसे फर्स्ट डोज दिया जाता है विटामिन ए का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे आपको डीपीटी का, बीसीजी का डोज कब कब देना चाहिए, सारे क्वेश्चंस हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे, ठीक है।
आए क्वेश्चन दिया हुआ कि iodine deficiency disorder control programme was launched in, इसे शॉर्ट में कहा जाता है I D D C P. ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा चुका है कि I D D C P की फुल फॉर्म क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म है iodine deficiency disorders control programme. ये कब लॉन्च किया गया था? तो ये प्रोग्राम जो है वो किसके लिए, आयोडीन से होने वाला जो रोग आपका है कौन सा, घेंगा या ग्वाइटर रोग, उसके लिए उसको कम करने के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में ये लॉन्च किया गया था। लेकिन यहाँ पर कभी कभार ऑप्शन में आपको उन्नीस सौ बासठ भी देखने को मिल सकता है, इस बात को भी ध्यान रखना। कभी कभार ये आपको यहाँ पर उन्नीस सौ बासठ भी देखने को मिलेगा, या तिरसठ नहीं दिया है तो बासठ आपको ऑप्शन में दिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ दिया हुआ थर्टी वन की mid day meal programme was initiated in year of. जो आई आपके मिड डे मील प्रोग्राम है, जो कार्यक्रम है मध्यान्ह भोजन जो प्राइमरी स्कूलों में कराए जाते हैं, उस किस वर्ष में ये शुरू किए गए थे, यानी कि इनिशिएटेड किए गए थे, शुरुआत की गई थी। इनिशिएटेड का अर्थ होता है शुरुआत करना, तो वो आपके जो शुरुआत की गई थी वो सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी से की गई थी। वो भी कहाँ से की गई थी? तो तमिलनाडु से। तमिलनाडु एक पहला राज्य है जिसने सबसे पहले मिड डे मील प्रोग्राम शुरू किया था जो प्राइमरी स्कूल होते उनमें। लेकिन यही आपसे पूछा जाए कि इसे केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में कब शुरू किया गया था, यानी कि सेंट्रल रूप से, सेंट्रल रूप से पूछा जाए इसे कब प्रायोजित किया गया था इस योजना को, तो वो आपका सन उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में इसे केंद्र के रूप यानी केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के रूप में जो इसे शुरू किया गया था वो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में शुरू किया गया था। लेकिन ये पूछा जाए कि सबसे पहला राज्य कौन सा है भारत में जिसने ये शुरू किया था, तो वो सन उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, वो भी तमिलनाडु राज्य था, ठीक है। तमिलनाडु ने ये सबसे पहले शुरू आपका किया था प्रोग्राम। उसके बाद क्वेश्चन आपका दिया हुआ थर्टी टू की role of nurse in mid day meal programme is. एक नर्स का मिड डे मील प्रोग्राम में क्या भूमिका होती है, क्या योगदान उसका होता है? तो एक नर्स का मिड डे मील प्रोग्राम में जो रोल है वो आपका assessment of health, planning, evaluation, nutrition education, all of the above. यानी कि यहाँ पर जितने भी यहाँ पर ये कार्य दिए हुए सभी एक नर्स के कार्य होते हैं, ये सभी आपके एक नर्स के कार्य होते हैं। जैसे कि आपका स्वास्थ्य का आकलन करना, असेसमेंट, असेसमेंट ऑफ हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य का, स्वास्थ्य का आकलन करना, प्लानिंग इवैल्यूएशन यानी कि योजना विकास बनाना, न्यूट्रिशन एजुकेशन यानी कि पोषण शिक्षा देना, ये सभी कार्य एक नर्स के कार्य होते हैं मिड डे मील प्रोग्राम में। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो ये हमारे थे आज के यहाँ पर क्वेश्चन जो हमने आपको कराए हुए। नेक्स्ट जो टॉपिक आपका होगा वो nutrition during pregnancy in lactation, ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन कराएंगे जो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
तो आज की क्लास आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके एक बार ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए इन क्लास में, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे आपको ये क्लास आगे भी देखने को मिले। आपको पता है कि नर्सिंग एप्टीट्यूड की जो क्लास है वो यूट्यूब पर बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगी। जहाँ आप ऑफलाइन कोचिंग पढ़ते हो वहाँ टीचर आपको पढ़ाते होंगे, जो आप पेड कोर्स खरीदते हो वहाँ आपको पढ़ाया जाता होगा, लेकिन आपको यूट्यूब पर बहुत ही कम देखने को मिलेंगी। तो यदि आप इसी प्रकार की क्लास चाहते हो तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा, प्यार अपना दीजिएगा, जिससे आपको आगे भी ये फ्री में क्लासें देखने को मिल सकें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ क्लास नंबर थ्री में। Thank you so much, all the best, जय हिंद।